Shri Harihar hospital.
Kullu के लिए एक नया ब्लॉक क्रिएशन की भी स्वीकृति दी, जिसका हेडक्वार्टर भुंतर होगा। और ये भी स्वीकार कर लिया कि ये प्रपोजल ठीक है, इस प्रकार से पंचायतें बांटनी। और जो हमारा डिस्ट्रिक्ट पंचायत ऑफिस है और या डीआरडीए का ऑफिस है, उन्होंने कंप्लीट प्रपोजल्स ऊपर भेज दी, जिसमें मलाना भी भुंतर जाएगा। और यहाँ इन्होंने क्या किया, जो दोनों भेजी दोनों प्रपोजल्स, लेकिन ऊपर से ये कहा गया जो क्रिएशन का मामला है वो अलग है, जो कौन पंचायत इसमें होगी वो अलग है। तो पहले आप क्रिएशन का केस भेजिए। इन्होंने दोनों अलग अलग करके बाइफर्केट किए। क्रिएशन हो रही है भुंतर ब्लॉक की, कुल्लू ब्लॉक में पंचायतें और ऐड होनी है और निकलनी भी है यहाँ से। तो इसलिए जो क्रिएशन का मामला है वो फाइनेंस में जाएगा, जो कैबिनेट ने अप्रूव किया उसके बाद फाइनेंस में जाएगा क्रिएशन का, कि कितना खर्चा इन्वॉल्व होगा। और जो ये बाइफर्केशन या एडिशन है वो नहीं जाता फाइनेंस में, वो जाएगा कैबिनेट में, वो उसको कैबिनेट अप्रूव करेगी। इसके बाद जो फाइनेंस को जाना था तो इसलिए वहाँ से ऊपर पंचायत राज हेडक्वार्टर से इनको कहा गया कि केवल आप जो पंचायतें, जो नया ब्लॉक क्रिएट करना है उसमें कौन-कौन सी पंचायतें होंगी उसकी लिस्ट पहले भेजो और फिर बाद में आप दूसरों का स्टेटस भेजना। तो इन्होंने जो मेरी प्रपोजल थी उसमें से देख के भी और जो हमने दिया था उसमें मलाना को तो शो कर दिया भुंतर में और बाकी एज इट इज़ ही रहा। तो लोगों को लगा कि खराल वाले रह गए, क्योंकि खराल का नाम कहीं नहीं दिया उसमें। तो कहाँ कहाँ ये कन्फ्यूजन हो गया। इसलिए लोग, क्योंकि ऐसी इच्छा इन बहुतों ने व्यक्त की है कि हम कुल्लू आना चाहते हैं। जब आपके जनमंच हुए थे, जनमंच में भी कहा था, इसलिए कुछ लोग घबरा गए, कुछ लोग नहीं घबरा गए। मेरे को भी जब ये संदेश मिला तो मेरे को आप अपने आप बड़ा दुख हुआ। फिर मैंने वेरिफिकेशन के लिए ये कहे कि जी, मैंने कहा मैं तो कहीं गांव में हूँ तो तुम आ जाइए। तो चालीस पचास लोग इकट्ठे हो गए थे खराल से। तो फिर बस बाकी जो विभिन्न दल वाले उन्होंने भी कुछ बोला होगा। तो फिर हमने क्लैरिफिकेशन ले दी और उसमें मेरे को दिन को ही पता लग गया था कि भाई ये नहीं है, अभी तक जो बाकी है वो कागज़ अब जाएंगे। तो मैंने वहाँ से जो मैंने पहले दिया था उसको लेके आया। मैंने कहा easy as as it is ही है ना। उन्होंने कहा कोई।